हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। देखिए, जो स्क्रीन पे स्टॉक लगा वो स्टॉक के बारे में आज डिस्कस नहीं करूँगा। ये स्टॉक हमने तीन महीना पहले आपको बताया था मॉर्फन लेबोरेटरीज के बारे में। मॉर्फन लैब उस समय फोर्टी रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा था और मॉर्फन लैब ने जो मोमेंटम किया है ना, वो मोमेंटम बहुत ही ज़बरदस्त मोमेंटम है विथ वॉल्यूम। मतलब आज से पहले इस स्टॉक में इतनी वॉल्यूम कभी देखने को नहीं मिला था। और देखिए ये स्टॉक कहाँ से कहाँ निकल गया, देख रहे हैं आप वॉल्यूम देखिए इसमें। मतलब ये मेडिकल इक्विपमेंट्स, मेडिकल डिवाइसेस बनाने की भारत की सबसे बड़ी कंपनी है। और इनकी दो प्रोडक्ट्स, पहला प्रोडक्ट है इनका ग्लूकोमीटर और दूसरा है ये जो हम लोग हाइपरटेंशन को मेजर करने के लिए एक इनके पास में इक्विपमेंट्स है। ये दो बहुत ही बड़े मतलब मार्केट लीडर है इस चीज़ में ये मॉर्फन लेबोरेटरीज। और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं इस कंपनी के। तो इसीलिए मैंने कहा था कि आने वाले टाइम में मैन्युफैक्चरिंग हब की जो थीम चल रही है इंडिया में, और मेडिकल इक्विपमेंट्स में भी ये बहुत बड़ा थीम चल रहा है और इसमें ये बहुत बड़ी कंपनी है मॉर्फन लेबोरेटरीज। और देखिए चालीस से लगभग अस्सी नब्बे पचानवे रुपये का हाई इस स्टॉक ने बनाया। अभी एक और स्टॉक मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। स्टॉक का नाम देख के मत भागिएगा, इसका पूरा एनालिसिस देख के जाइए। ये स्टॉक है इजी ट्रिप प्लानर्स लिमिटेड। ये कंपनी जो है ना, मुझे इसलिए अच्छा लगता है बिकॉज ये कंपनी जिस सर्कमटेंसेस से निकली है वो काफ़ी काबिल तारीफ है। आपको याद होगा 2020 का, 2020 से लेकर 2022 का जो कोरोना की महामारी आई थी, और उस समय इस स्टॉक ने अपने आप को टिका के रखा इस मार्केट में। ये सबसे अच्छा लगता है। उस समय भी कंपनी अपने आप को बहुत अच्छे से सर्वाइव की और कंपनी जो है ना घाटे पे नहीं रही। इन्होंने बहुत अच्छे स्टेप्स लिए थे उस समय और उसके बाद इस कंपनी को इन्होंने इसके प्रॉफिट्स को कम होने नहीं दिया था। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये देख लीजिए दो हज़ार बीस इक्कीस के इक्कीस में दो हज़ार मतलब बीस से लेकर बाईस तक का जो फेज था, उसी बीच में कंपनी अपने आप को लिस्ट की थी। और इसमें एक बड़ी खबर भी आई है जिसपे मैं फोकस करने वाला हूँ। ये कंपनी करती क्या है तो ट्रेवल एंड टूरिज्म को फैसिलिटीज मुहैया करवाती है, जैसे एयर टिकट देना, hotels, holiday package, rail tickets, bus tickets और बहुत सारे एज वेल एज यहाँ पे टैक्सी की जो सर्विसेज है, वीज़ा प्रोसेसिंग, ये सारी चीज़ें ये कंपनी करती है। और सेकंड लार्जेस्ट कंपनी है, ग्रोइंग की फास्टेस्ट कंपनी है। इस फील्ड पे सबसे बड़ा जो कंपनी है उसके उनके रेवेन्यू के सामने इनकी रेवेन्यू थोड़ी सी कम है। स्टॉक की जो अभी की रिसेंटली परफॉर्मेंस है ना, रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड थर्टी है, मतलब गोल्डन मिल रहा है आपको बहुत ही कम पी पे। आप, आप कंपनी का पी देखिए सिक्स थर्टी सिक्स और इंडस्ट्री का पी देखिए नाइन्टी सेवन। तो यही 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 प्रॉब्लम है हमारे छोटे रिटेल इन्वेस्टर्स लोगों का कि स्टॉक जब सस्ता रहता तब वो खरीद नहीं पाते हैं, पता नहीं उनका मन नहीं करता, और जब स्टॉक महंगे हो जाते हैं तब उस पर भर भर के पैसे लगाए जाते हैं और वहां से स्टॉक नीचे जाता है। जैसे आरबीएनएल पे हुआ, आ, उसके साथ साथ आ, अभी इराडा पे भी वही प्रॉब्लम चल रहा है जो अभी ट्रेंडिंग स्टॉक था। और साथ ही में एक और भी एच एफ सी एल शायद है, रेलवे की फाइनेंस कंपनी, वो भी स्टॉक लुढ़क रहा।
आरबीएनएल है, रेल के सारे स्टॉक है, पीएसयू स्टॉक्स है, डिफेंस के स्टॉक है, सब नीचे जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि इस बार की जो आ, हमारा बजट था उस बजट में इन सभी के लिए एलोकेशंस बहुत ही माइनर रखी गई है। माइनर का मतलब जो पहले से था एज it is उतना ही है, उससे ज़्यादा या कम नहीं, उसके बाद में इसकी कोई चर्चा ही भी नहीं हुई, इसीलिए तो ये सभी चीज़ें अभी इन सभी सेक्टर्स पे तेजी नहीं आई है। ये एक बहुत अच्छी कंपनी है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इसका चार्ट मत देखिए, इसका आप फाइनेंशियल डेटा देखिए। मैं आपको क्वार्टरली रिजल्ट्स दिखाता हूँ। देख लीजिए कंपनी जो है ना थर्टी वन करोड़ की प्रॉफिट जनरेट करती थी और ये था 2021-22 पे भी ये कंपनी अपने आप को यहाँ पे देखिए 2022 ये इंपैक्टेड था, उनसठ करोड़ की सेल्स, उसके बाद देखिए लगभग लगभग 130 करोड़ की सेल्स इन्होंने की है। और जून का क्वार्टर जो है ना, ऐसे भी मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये जो तीन जून तक की जो क्वार्टर्स है वो वैकेशन थोड़ा कम होता है, इसके वजह से इनकी जो सेल्स है ना हर जून में आपको थोड़ा सा कम दिखेगा। देख लीजिए यहाँ पे देखिए मार्च के कंपैरिजन में जून में इनकी सेल्स कम थी और इससे पीछे अगर इससे कंपेयर करूँगा तो वो जस्टिफाई नहीं होगा, because 2022 का जो ये मार्च का क्वार्टर था उसके बाद कोविड के जो प्रॉब्लम्स थी वो ऑलमोस्ट बहुत ही मतलब हल्की हो गई थी, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब लाइट हो गया था, लोगों को समझ में आ रहा था। कंपनी अभी जो है ना नेट प्रॉफिट में इनको थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा, तो देखिए प्रॉब्लम के फेज में ये स्टॉक जो है ना पैसे सस्ते में मिलता है, अदरवाइज कंपनी जो है ना सस्ते पे नहीं मिलेगी। अभी इसका बैलेंस शीट एनालिसिस तो यहाँ पे होगा नहीं, वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफी तगड़ा मुझे लग रहा, बहुत तगड़ा इंक्रीज कर रहा, आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। और अगर मैं नीचे जाऊँ तो net profit year on year basis पे बहुत तगड़ा चल रहा है। कंपनी का यहाँ पे देखिए कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ जो है ना वो पिछले दस सालों में इंक्रीज नहीं किया, बट पाँच सालों में अच्छी इंक्रीजमेंट है। दस सालों में प्रॉफिट ग्रोथ बहुत अच्छा इंक्रीज किया और आगे भी इंक्रीज कर सकता है। देखिए कंपनी ने अपने 10 सालों का ये रिकॉर्ड देखिए रिटर्न ऑन इक्विटी का 10 सालों में 41 परसेंट का आरओई रखा, ये बहुत ही काबिल तारीफ है, इस चीज़ को ध्यान पे रखिएगा। कंपनी के पास में रिजर्व है, कंपनी एक पैसे के कर्ज में नहीं है, एक और बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे मैं आपको नीचे लिए चलता हूँ कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे, जो कि आपको काफ़ी इंप्रेसिव करेगा। और यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि जो इकहत्तर परसेंट की होल्डिंग थी वो इकहत्तर परसेंट की होल्डिंग थोड़ी सी कम हुई है, प्रमोटर्स ने अपना माल बेचा है, अपना स्टेक बेचा है, ये थोड़ा सा खराब है, ये बहुत अच्छा साइन नहीं होता, बट ओवरऑल होल्डिंग बहुत अच्छा, लगभग 64 परसेंट की होल्डिंग है। अभी बात करता हूँ इसमें खबर क्या आई है, तो देखिए इलेक्ट्रिक मोबिलिटी पे ये कंपनी जा रही है, बट इसे मैं बहुत अच्छा मतलब स्टेप नहीं कहूँगा, because देखिए जो कंपनी जिस सेक्टर पे है अगर उसी सेक्टर का कोई काम करता है तो कंपनी को अप्रिसिएशन मिलता है मार्केट से, बट अगर कोई कंपनी अपने दूसरे सेक्टर पे है और सॉरी हाँ और वो दूसरा काम कर रही है जिस सेक्टर पे उससे अलग, ये देख लीजिए EaseMyTrip plans makes to electric buses and investors are already यहाँ पे क्विकिंग अप, ठीक है। तो ये शेयर जो है ना थोड़ा सा अभी हो सकता है कि जूम में रहे, बट फिर नीचे आएगा तब इस स्टॉक को देखिएगा। इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचिएगा, ट्रेडिंग बिल्कुल नहीं सोचिएगा, वो भी अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करने के बाद में, अपनी एनालिसिस लगाने के बाद में। हमारा काम है आप तक सिर्फ और सिर्फ अपडेट पहुंचाना, हमारा डायरेक्ट कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है इस स्टॉक पे, हमारी कोई भी होल्डिंग इस स्टॉक पे नहीं है अभी तक, बट मैं इसके बारे में रिसर्च कर रहा हूँ, मैं इसे सोच रहा हूँ कि अगले दो चार सालों के लिए इस स्टॉक पे पैसे लगाऊँ, इसी की वजह से मैं सारी आर्टिकल्स पढ़ रहा हूँ और मैंने सोचा कि आप तक भी ये सारी चीज़ें पहुँचना चाहिए, तो वो मैं पहुँचा रहा हूँ। बाकी आप देखिए इस स्टॉक पे, अगर आपको लगे तो इस स्टॉक पे पैसे लगाइए, और अगर आप शॉर्ट टर्म पे पैसे थोड़ा सा कमाना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़िए। देख लीजिए हमारे जो मेंबर्स हैं उन मेंबर्स में से आपको देख लीजिए आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, आपको दिख रहा है ना सारी चीज़ें, तो इस चीज़ों को ध्यान पे रखते हुए आप ज़रूर ध्यान पे रखिए और काम कीजिए। और यहाँ पे देखिए जेएम फाइनेंस को मैंने अपडेट किया था लगभग 221 पे, 121 पे, ये देख लीजिए जेएम फाइनेंस यहाँ पे देख पा रहे हैं ना स्क्रीन पे, जेएम फाइनेंस को यहाँ पे देख लीजिए अपडेट किया था 121 पे, एक सौ पैंतीस रुपये का हाई बनाया इस स्टॉक ने, बड़ी मोमेंटम की है। बहुत सारे स्टॉक्स यहाँ पे अपडेट किए जाते हैं, साथ ही में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे पोस्ट की जाती है, एजुकेशनल कंटेंट्स पोस्ट किए जाते हैं। तो हमारे यूट्यूब चैनल के मेंबरशिप को एक्सेस कीजिए और हमारे इस टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा मजा आएगा ट्रेडिंग के रिगार्डिंग नॉलेज पर्पस पे। और स्टॉक पे मिलेंगे जिसमें मोमेंटम होने के चांसेस रहेंगे, बट उसमें भी आप अपनी एनालिसिस लगा के देख सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपका ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.